तो नमस्कार दोस्तों, आपका पुनः हमारे इस YouTube चैनल पर स्वागत है। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ओबेसिटी। तो जल्दी से आप इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, इस बार भी आप बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो ओबेसिटी जिसके बारे में हम लोग आज चर्चा करने वाले हैं, देखिए ओबेसिटी को आप बहुत बेहतर तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। जी हाँ, इसके लिए एक फार्मूला यूज़ होता है, वो होता है बीएमआई का, अर्थात बॉडी मास इंडेक्स, ठीक है, जिसको बी I B M I कहते हैं। और बेसिकली इन चीज़ों पर आम लोग कम ध्यान देते हैं, ज़्यादातर जो जिम है या जिम के ट्रेनर्स वगैरह हैं वो आपको इसके बारे में बहुत बेहतर तरीके से भी बता सकते हैं। आपके अगर कोई हेल्थ एक्सपर्ट है, फैमिली डॉक्टर या फिजिशियन है, वो आपको, या कोई अच्छे डॉक्टर सर्जन है, वो आपको इसके बारे में बताते हैं। और बी एम आई कैलकुलेटर के तौर पर आज बहुत सारे एप्लीकेशंस भी आ गई हैं मार्केट में, जिसको आप यूज़ करके अपना बी एम आई दे सकते हैं। अच्छा, ये होता क्या है? देखिए, अगर आपकी जितनी आयु है, जितना आपका एज है, उसके हिसाब से आपका वजन कितना है और आपकी हाइट कितनी है, तो ये पूरा बी एम आई कैलकुलेटर आपको बताता है कि भैया आपकी वजन ये है और सॉरी आपका जो है एज ये है, आपकी हाइट इतनी है, तो इतना आपके बॉडी का वजन होना चाहिए। ठीक है, आपके शरीर में फैट कितनी होनी चाहिए, तो देखिए विज्ञान के हिसाब से लगभग ट्वेंटी परसेंट फैट जो है वो सफिशिएंट है। अगर उससे ऊपर है तो कहीं ना कहीं आप जो है ओबेसिटी के शिकार हो चुके हैं या आप ओबाइज्ड हो चुके हैं, मोटापे से आपको दिक्कतें होने वाली हैं। तो ये रेशियो है और शुरुआत में समझ में नहीं आता, आपकी गलत खान पान, गलत दिनचर्या और बहुत सारी ऐसी आदतें हैं जिनके कारण ये इनके जो क्रम है वो बढ़ते रहते हैं। आ, कई बार आपको पता ही नहीं लगता, हवा ही नहीं लगता। कल हमारे पास एक पेशेंट आए थे जिसका उम्र जो है वो बयालीस साल और उसका वज़न जो है वो 109 किलो उन्होंने बताया। तो जब मैंने उनसे पूछा कारण क्या है, तो बोलते हैं कि मैं मीट बहुत खाता हूँ, मीट और बाकी जो चीज़ें हैं जो खाते हैं, जो है गलत खान पान। तो एक एज तक उनको समझ ही नहीं आया कि वो क्या कर रहे हैं। अब जा कर के वो जब परेशानी बढ़ी है तब वो दौड़ते भागते अपने फिजिशियन के पास जा रहे हैं या यहाँ वहाँ इलाज कराने के लिए दौड़ रहे हैं। तो ये मेन कारण होती है ओबेसिटी का। और कुछ बहुत कम कारण होती हैं जो जिसमें जेनेटिक होती है, ज़्यादातर जो कारण होती है वो गलत दिनचर्या, गलत आहार विहार के कारण ही जो है ओबेसिटी होती है। इसके अलावा और इसके जो कारण है वो है अत्यधिक कब्जियत होना, कॉन्स्टिपेशन का बनना, पेट अच्छे से साफ़ नहीं होना, एक ही जगह लंबे समय तक के लिए बैठे रहना जिसको दब्बूपना कहते हैं, आलस से रहना, कोई काम पे मन वगैरह ना लगना। तो ऐसे आदतों के लोगों के साथ में ये समस्याएं जो है वो बहुत ज़्यादा है और आज के डेट में तो बहुत ही ज़्यादा है। हम देखते हैं बहुत कम उम्र उम्र और छोटे-छोटे बच्चों को भी जो है वो इसका शिकार हो रहे हैं। तो ये तो रहा एक तो कारण, बहुत कम है जो जेनेटिक कारण है, बाकी जितने भी हैं वो सारे जो है या तो मेटाबॉलिक है या तो फिर जो है गलत खान पान या गलत आहार विहार है। तो दोनों तरीके से इसको समझना बहुत ज़रूरी है आपको। और कारण समझ में आ गया तो मैं आपको दुष्परिणाम भी बता देता हूँ। इसके दुष्परिणाम तो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अगर आप आप, अगर आप ओबेसिटी के शिकार हैं तो आगे चल करके आपके जो जॉइंट्स है वहाँ पर प्रेशर बनेगा, जॉइंट पर प्रेशर बनेगा, जिसके कारण आपको जॉइंट प्रॉब्लम्स, जोड़ों का दर्द, घुटने का दर्द, गठिया, गाउन, साइटिका, बहुत सारी समस्याएं हो सकती है आगे चल करके। और इसके अलावा ज़्यादातर शुगर के पेशेंट्स को ओबेसिटी है ऐसा देखा गया, ये पैरेलली काम करता है, शुगर भी है motapa भी है, तो कहीं ना कहीं एक दूसरे के समकक्ष होते जाते हैं। तो कहीं ना कहीं आप motapa बढ़ रहा है या obesity आपके पास हो रही है, या obesity आपके अंदर अगर बढ़ रही है, फैट बढ़ रहा है, तो आगे चल करके आपके लिए तो नुकसानदेह ही है हर एंगल से, किसी भी एंगल से फ़ायदेमंद नहीं हो सकता है। तो इसके दुष्परिणाम भी बहुत सारे हैं, आगे चल करके आपकी पर्सनालिटी ख़राब हो सकती है, आपका सौंदर्य बिगड़ सकता है, और न जाने कितनों इसके जो है दुष्परिणाम है, और आपका फिजिकली तो बिगड़ ही रहा है, ठीक है। तो अब खासकर यु अगर आप युवान में हैं, अगर आप युवा हैं, तब तो आपके लिए तो मैं समझता हूँ बिल्कुल अच्छी चीज़ नहीं है। लेकिन क्या करें तब जब आपको ये हो चुका है, या आप इसके शिकार हो चुके हैं, या वजन काफ़ी बढ़ चुका है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आप ये वो दवाई कर रहे हैं, तो मैं आपको ये एपिसोड इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि अब आपको डरने की, घबराने की या कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम इसके लिए हमारी जो श्री च्यवन आयुर्वेदा की ओर से बहुत ही बेहतर और शानदार जो है ओबेसिटी किट लेकर के आए हैं, motapa का किट लेकर आए हैं, जो कि बहुत ही किफ़ायती भी है, बहुत अच्छे तरीके से काम करता है और बहुत सारे इसके फ़ायदे हैं। अब कैसे काम करता है वो मैं बता देता हूँ। ज़्यादातर जो मार्केट में दवाइयाँ इसके नाम से आपको मिलेंगी उसमें क्या होता है कि उसके साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह हो सकते हैं। तो श्री च्यवन के जिस किट के बारे में आपको चर्चा करने वाला हूँ, इसके सबसे पहले यह एडवांटेज ये है कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। साइड इफेक्ट नहीं है तो आपके बॉडी के जो एक्सेस एक्सेस जो फैट है उसको वो जड़ से कट कट करती है, मतलब काटती है excess fat को, उसके जो फैट के जो मेटाबॉलिज्म है उसको तोड़ती है, उसके जो बंडल है उसको, ठीक है। इसके अलावा जो है ये जो किट के द्वारा आपको बॉडी में गैस एसिडिटी या कब्जियत नहीं बनती, जिसके बारे में चर्चा करने वाला हूँ वो है लाइफ गार्ड एडवांस। इसके अलावा जो है मैदोहर चूर्ण और फेटोहरी बटी, ये तीनों ही दवाइयाँ आपकी स्क्रीन पर आ जाएगी, आप बिल्कुल चिंता ना करें। फिलहाल मैं आपको दिखाने के लिए हाथ में ले लिया हूँ, ठीक है। तो मैदोहर चूर्ण, इसमें जो इंग्रेडिएंट है वो गैस, एसिडिटी, कब्जियत, कॉन्स्टिपेशन, एंजाइटी तक पूरा ये आपको कंट्रोल कर देगा। खाना खाने के बाद एक एक चम्मच इसको लेना है, गर्म पानी के साथ ले तो और अच्छा है, एक चम्मच ज़्यादा नहीं, ठीक है। दूसरा है फेटोहरी बटी, ये आपके बॉडी के excess fat, अर्थात जैसे टमी एरिया अगर निकला हुआ है, बैक साइड निकला हुआ है, कोई ऐसा पार्ट जो लग रहा है कि बहुत ज़्यादा निकला हुआ है, खासकर तोंद में ज़्यादा प्रॉब्लम आती है पुरुषों को और महिलाओं को टमी जिसको बढ़ जाता है, खासकर प्रेगनेंसी वगैरह के बाद में, है ना, तो उसके लिए बहुत अच्छा है ये फेटोहरी बटी। और तीसरा है जो है वो है लाइफ गार्ड एडवांस।
तो लाइफ गार्ड एडवांस इसलिए देते हैं क्योंकि अगर आपको वजन कम करना है तो इसके लिए तीन नियम तो आपको माननी पड़ेगी। नियम ये, नियम नंबर वन जो है वो है डाइटरी प्रोटोकॉल, खान पान का विशेष ध्यान आपको रखना पड़ेगा। नियम नंबर जो सेकंड है या दूसरा है वो है अच्छा रूटीन, और तीसरा है आयुर्वेदिक मेडिसिन। ये तीनों को अगर आप एक साथ ले तो आपका वजन भले ही चाहे अभी जितना भी हो, आप बहुत ही बेहतर तरीके से और जड़ से उसको ख़त्म कर सकते हैं। मोटापे और मोटापे के सिम्टम को आप ख़त्म कर सकते हैं। तो ये जो लाइफ गार्ड एडवांस है ये इसी के लिए काम करता है। मान लीजिए आप डाइटरी प्रोटोकॉल में हैं तो आपके शरीर में भी कोई वीकनेसेस ना आए, कोई विटामिन की कोई कमी ना हो, इसलिए इसको 10 से 15 एम एल दिन में दोबारा आपको लेना होता है। तो ये मैंने बताया, ये पूरा हमारा किट है। इसको आप जो है ऑनलाइन घर बैठे मंगा सकते हैं, आ, या तो आप हमारे जो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर है उस पर आप कॉल कर सकते हैं nine five one six two six double four double four पर, या फिर W W W dot Shri Chyawan Ayurveda dot com पर जा कर के आप इसको मंगा सकते हैं, या फिर आप हमारे अधिकारी से सीधे बात भी कर सकते हैं, हमारे जो काउंसलर है यहाँ पे उनसे, या फिर अमेज़ॉन या मीशो से भी आप इसको ऑनलाइन घर बैठे मंगा सकते हैं। तो ये रहा आपके श्री च्यवन आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में, और इसी तरह के जो एपिसोड्स हैं हम आगे भी आपके लिए लाते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।